हेलो गाईज वेलकूम बेक तो मैं ओ लूडियोग चैनल, तो आज मैं जा रही हूँ दिप्टी गंच चूडियोग की मार्किट, तो देखते हैं करबा चौट पे क्या-क्या आगे आये चूडियोग की नई आईटम्, तो चलते हैं हम डिप्टी गंच चूरियों गली मार्ट जिसमें बरतम भी मिलते हैं अगर बरतम नेने तो आप बरतन भी ले सकते हैं तो छलिये चलते हैं तो फ्रेंड मैंने अपनी स्कूटी लगा दी है और बिलकुल सामने खड़ी हूँ, मैं डिप्टी गंच की साथ नमबर गली में तो यह आगे ही हमें साथ नमबर गली के अंदर बिल्कुल सामने ही है चूडियों की मार्किट और साइडों में दोनों तरफ लगे हुए बरतनों की शॉप बरतन यहां से आप किसी भी टाइप के ले सकते हैं अपने घर के लिए भी ले सकते हैं या पार्टी शादी के लिए यहां से बरतन मिल सकते हैं तो वो भी यहां से ले सकते हैं और बिल्कुल रीजनेबल प्राइज में देकिन हमारा काम था आज चूडियों की मार्किट को एक तो भाईया ने इसके चार्ज किये शायद 200 रुपे उन्होंने चार्ज किये और आगे बहुत ही सुन्दर सुन्दर चूड़िया चूड़े लगे वे थे तो यहां से हमने भाईया से पूछा तो भाईया ने बोला इन सब के अलग-अलग रेंज है जिस भी रेंज में 200 रुपे मतब कड़ों के रेंज शुरू हो जाते तो हमने भाईया से यह पूछा अच्छा लग रहा था कड़े थे तो भाईया ने बोला 200 रुपे के चार पीस मिलेंगे आपको कड़ों काई और यहां पर आप बार्गिनिंग भी कर सकते हैं और भाईया वो रहते सामने ज सुन्दर जडाव कड़े मिल रहे थे और यहां पर चूणिया भी बहुत सुन्दर सुन्दर थी और यहां पर चूड़े भी बहुत ही सुन्दर सुन्दर चूड़े मिल रहे थे और यह कड़े भी भीया ने हमें बहुत ही सुन्दर लग रहे थे बहुत ही रेंज 200 रुपे पर बताए और मैटल के अंदर थे ये कड़े बाकी यहां पर चूड़े लगे वे थे यह भीया हजार रुपे चार्ज कर रहे थे चूड़ों का यह ब्राइडल चूड़ा है और यह सीप में है प्लास्टिक के अंदर बिल्कुल नहीं है इसमें पिंक कलर का भी चूड़ा बह यह भीया बोल रहे थे 800 रुपे का मिलेगा दोनों हातों का मत बहुत ही सुन्दर तार क्योंकि बड़ा था ना इसलिए और यह 400 रुपे का भीया बोल रहे थे इसका मगर आप बार्गनिंग करो के तो आपको इसके रेंज वो कर देंगे सही आपको धाई 300 रुपे के अंद कि क्स क्लर की चाहिए कड़े हम दिखा देंगे फिर अपको सैたいक बना चेह थे देंगे तो मैंने चूड़ियां देखी यहां भाईया से तो चूड़ियां भी बहुत ही सुन्दर सुदर चूड़िया थी वेलबेट में चूड़िया थी आपको प्लेम चूडियां चाहिए पूछी डिजाइन वाली चाहिए तो सबके रेट अलग-अलग थे कोई 10 रुपे कोई 20 रुपे कोई 30 रुपे सबके अलग-अलग रेंड ते मतलब दरजन में मिलेगी आपको चूडियां ऐसे छे चूडि नहीं मिलेगी पूरी-पूरी डब्या मिलेंगी जैसे दो-दो कड़े थे तो ये डेड़ सो रुपे के चार दो सो रुपे के चार इस टाइप से भाइया दे रहे थे बाकि हमने फिर अगेन रजवारी कड़ा बहिया से पूछा दूसरी दुकान पर आ गए थे हम तो उन्होंने भी हमें 400 रुपे ही इसका प्राइस बताया तो यहां बहुत सा मोतियों का काम हुआ था इस चूड़े के अंदर तो बहुत ही सुन्दर लग रहा था बाकि यहां पर प्लास्टिक के भी हैं उनके रेंज कम है जो आपको 50 रुपे 100 रुपे मिल जाए था एक मुझे यह चूड़ा दिखा यह करवा चौत का लिखा हुआ था इस पर शु में डिजाइन थे तो भीया बोले अगर आप लोगे तो मैं आपको और दिखा दूंगा वगर हमें तो वीडियो बनानी थी तो मेरे को जो दिखा मैंने उसी की वीडियो बनाना शुरू कर दी वाकि यह सारे स्टोन में लगे में कड़े सब की अलग-अलग रेंज थे यह हम बने वे और कड़े के उपर बहुत सुंदर थे बाकि यह है स्टोन का पूरा वर्क हुआ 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 है इस पे पूरे कड़े पे चोड़ा कड़ा है स्टोन लगा हुआ बाकि प्राइज मैंने सामने सामने सबके लिख रखें आप देख ले ना जो भी आपको चाहिए वहा अच्छे लगे तो हमने ले लेते हैं एक यह था बहुत ही सुंदर लग रहा था यह भी मैटल के अंदर था और कलरफुल ता जैसे आपकी कलरफुल साड़ी है तो उस हिसाब से आप कलरफुल चूड़ा ले सकते हैं और बीच में प्लेन चूड़ियां और यह हमें भईया चार सुर बताया था लेकिन यह हमें 200 रुपे का भईया ने दे दिया तो हमने यह चूड़ा हमने पसंद आया हमने ले लिया एक दम रजवाड़ा लग रहा था चूड़ा बहुत ही सुंदर था फिर हम आगे चले तो इसी टाइप की दुकाने यहां पर लगी भी थी अगर आप प्लेन कड़े पहनना चाते है डेली उसके लिए तो वह भी यहां से आप ले सकते हैं बाकी देखो कितना भरा हुआ है फुल यहां पर चूड़ियों का एकदम भरमार था और इस तरह से आपको होलसेल में भी अगर आप चाते हैं तो आप यहां से इनसे बात कर स और इसकी मैटल के कड़े थे अगर दूसरे कड़े आपको चाहिए यह पसंद नहीं है तो मैं दूसरे भी दिखा दूँगा आपको वह आप इसके साथ लगा सकते हैं पाकी हर दुकान पे इस तरह से चूड़ा लगा हुआ था और रजवारा चूड़ा आजकल बहुत चला लग रहा था देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा था मतों वैसे लग रहा था जिसे मैं कहां आ गई हूं सारा शादियों वाला सीजन टाइप का लग रहा था फिर हम उधर से हम वापस निकलाए कि थोड़ी सी दुकाने थी तो हम गली से वापस आ गया उसी साथ नंब कर थे और बाकी आप बच्चों के लिए भी ले सकते हो और यह इतनी ही वीडियो थी अगर मेरी वीडियो आपको जरा भी पसंद आई है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लेना और जितना जादा हो सके वीडियो को शेर करना म बिल्टियु में से गली बीट